कि यहाँ पे बोला हुआ है कि भाई let the relation on Z क्या डिफाइन बाई, यानी कि ऑन जेड बोल दिया, इसका मतलब इसका जो राइट साइड का सेट है वो भी क्या है, जेड है, और लेफ्ट साइड लेफ्ट साइड का भी जेड है और राइट साइड का भी क्या है, जेड है, ठीक है। यहाँ पे एक relation दिया हुआ है और इसने बोला है कि ए और बी आपके किस में आ रहे हैं, इंटीजर्स में से आ रहे हैं, और यहाँ से ए माइनस बी आपका क्या होना चाहिए, एक इंटीजर होना चाहिए, यानी डिफरेंस है वो इंटीजर होना चाहिए, ठीक है। तो भाई जो गिवन है वो लिखते हैं भाई पहले। तो यहाँ से पहले तो आपको देखिएगा कि एक relation है, relation is define on Z, that means R है वो relation है कहाँ से, Z to Z to Z, यहाँ तक ठीक है। अब आपको एक relation और गिवन है वो आपके लिए देखिएगा कि क्या है कि ए और बी हैं सच that ए और बी किस में से आ रहे हैं, जेड में से आ रहे हैं, जिसमें से ए माइनस बी है वो क्या है, is an integer, क्या है वो एक इंटीजर है भाई। अब यहाँ से गिवन जो relation है वो क्या है भाई कि यहाँ से क्या है कि ए और बी क्या है, इंटीजर है, और यहाँ से क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि क्या होता है कि difference, we know that we know that difference difference of two integers integers is also integer, है ना। कि यहाँ से क्या होता है, डिफरेंस ऑफ टू इंटीजर्स, तो उसका डिफरेंस है वो इंटीजर्स ही होगा, ठीक है। इसका मतलब यहाँ से अपने पास देखो कि जो आपके रेंज और डोमेन होगा वो क्या आएगा, तो यहाँ से आपके लिए सो सो that तो रेंज एंड रेंज एंड डोमेन, ये पूछा range of domain of R also क्या होगा, इंटीजर होगा भाई, क्या होगी, इंटीजर। ये कैसे हो गए, यदि आप एक एग्जांपल भी ले लोगे ना कि आप देखो कि यहाँ से आपके लिए एक इंटीजर का सेट होगा, यहाँ से जीरो, ये माइनस, ये माइनस का टू, माइनस का थ्री, ये फोर, यहाँ पे वन टू थ्री, और यहाँ से आपके लिए एक सेट ये होगा जो कि इंटीजर का होगा, ये जो भी होगा वो भी इंटीजर का होगा, और यहाँ से वन माइनस का two three one two three, ठीक है, ये अब यहाँ से देखो यदि आप जीरो में से जीरो को डिफरेंस करोगे जीरो आएगा, यहाँ से वन में से वन को डिफरेंस करोगे तब भी जीरो आएगा, टू में से टू को तब भी जीरो, बट यहाँ से देखो इसको डिफरेंस करो माइनस का वन प्लस का टू तो ये कितना आएगा वन। इस प्रकार से आपको ओवरऑल क्या मिलेंगे, इंटीजर्स ही मिलेंगे।